जैहिन दोस्तो मैं रभय आपका एक बार फिर से टेक्फुली चलंग में स्वागत करता हूँ दोस्तो आज की इस वीडियो से हम अपनी पैटर्न प्रोग्राम्स की सीजी को स्टार्ट कर रहे हैं दोस्तो सबसे पहले मैं आपके लिए बेसिक प्रोग्राम्स लेका हूँ जैसे स्क्वार पैटर्न तो दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं कुछ आपके लिए स्क्वार पैटर्न प्रोग्राम्स लेका हूँ दोस्तो सबसे पहला हमारा program है ये, दोस्तो main function के अंदर हमने दो variable लिया हुआ है, एक लिया हुआ आई और एक लिया हुआ जे, उसके बाद clear skin का हमने function यूज़ किया हुआ है, इसके बाद जो important चीज़ इस program है वह आपके loops, तो इसमें मैंने दो loop यूज़ किया हुआ है, एक ह आपका outer loop, inner loop आपका print करा रहा है एक asterisk को और outer loop आपके लिए एक function का यूज़ कर रहा है, जो print है, जो print कर रहा है आपकी एक next line के tap को, तो दोस्तो इस program के बारे में हम पूरी तरीके सच जानेंगे, तो for loop की statement को हम देख लेंगे है, यहाँ पर i का कुछ ने लिख रहा and i++ जो हमारी update condition है, तो यह हमारा loop अभी तक यहाँ पर सही चाल रहा है, ऐसे ही अगला loop है, जे is less than equal to 5 and j++, तो दोस्तो अब यह किस तरीके से एक pattern को print करेगा, उसके बारे में हम जानते हैं, तो दोस्तो सबसे पहले हमारा outer loop चलेगा, जो हमारा i वाला loop, तो i वाले loop में प is less than to 5, अगर आपकी condition यह true होगी, मतलब यह वाली condition अगर true होगी, तो इसे update करने की बचाए, यह loop आपका सीध्य inner loop के अंदर चला जाएगा, तो यह अब inner loop को execute कराएगा, तो inner loop आपके क्या है, inner loop आपको बोला है, j equal to 1 है आप condition check करेगा, j equal to 1 तो हो गया, condition यह है, j is less than equal to 5 or not, तो आप जैसे की जानते है, 1 is less than to 5, तो यहाँ पर यह condition भी true होगी, अगर जैसे ही यह condition true होगी, तब यह अपने अंदर का जो भी function इसको execute कराएगा, तो अंदर वालो जो function है, वह आपका print है, जो print कर रहा है आपका asterick, तो यहाँ पर जो पहला जो print होगा, वो गाप एक जै की value को, तो अब आपके loop जो इस step पर आगया, जै को update करेगा, तो जै की value अब होगी अपकी 2, अब जै की value अपकी 2 होगी है, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ 2, तो जै equal to 2, so 2 is less than to 5 or not, yes, 2 is always less than to 5, so this statement is also true, अब जो हमारा program है, वह फिर से execute करका इस print हैफ को, तो print यहाँ पर फिर से हमारे एक stack print हो जाएगा, जैसे हमारे एक stack print होगा, जैसे ही यह follow पूरा काम खतम कर लेगा, उसके बाद सीध ही update condition पाजाएगा, तो update condition में आपका एक बढ़ जाएगा, तो अब हो जाएगा आपकी J की value 3, अब जब J की value 3 होगे, तो मैं यहाँ पर इसकी value print, तो यहाँ पर एक और stack print हो जाएगा, जैसे ही execution करता है मुगी, तभी आपका J फिर से update होगा, और J की value इस बार 4 हो जाएगा, तो J equal to 4, तो अब यह check करेगा, क्या आपका 4 चोटा है 5 से, तो हाँ, 4 हमारा चोटा है 5 से, तो यह true है, जैसे true होगा, फिर print F को print करेगा, तो यहाँ पर फिर से update करेगा, फिर आपके condition update होगी, तो अब हो जाएगा, आपका J equal to 5, तो अब ही check करेगा, कि J आपका चोटा या बराबर है, तो चोटा तो नहीं है, पर बराबर का हमने इसमें use किया है, तो 5 is equal to 5, तो यह condition होगा, जैसे condition true होगी, तो हमारे यह print F वाला function execute ह हो जाएगा, तो print F के अंदर बर a stick लेगा हुआ, तो यहाँ पर एक और a stick हा जाएगा, अब जैसे ही यह print F इस बार execute होगा, तब ही update करेगा, जैसे ही update होगा, तो यहाँ पर Z की value हो जाएगी 6, अब जैसे ही हमारा Z 6 होगा, तो यह condition जो false होगी, तो यह inner loop का जेतना काम था यह खतम हो जाएगा, जैसे ही यह खतम होगा, अब जैसे ही आपको मतलब यह loop काम करना बंद करेगा, तब ही print करेगा इस print F वाले function को जो आपके outer loop के अंदर आती है, तो यह outer loop के जो print F है, यह करा रहा है आपका slash end tap को print, तो slash end के काम अब जानते हैं, यह अगली line में आपका करजर पहुच जागा, तो अब आपका करजर आगया यहां पर, अब जैसे ही यह print F slash end को print करेगा, मतलब कि करजर आपका next line पहुचेगा, तब ही आपका outer loop का काम खतम होगा, अब जैसे ही आपका outer loop का काम खतम होगा, क्योंकि outer loop जब आपका i equal to 1 था, तो अब यह सीधे update i value होगी आपकी 2, तो यह check करेगा, क्या i आपका छोटा है 5 से, i हमाना 2 है, 2 हमेसा छोटा होता है 5 से, तो यह condition आपकी 2 होगी, जैसे ही true होगी, फिर यह loop के अंदर पहुचेगा, और फिर से वही j अपना काम करेगा, 1, 2, 3, 4, 5, 5 तक चलेगा, और पांच टाइम आपका फ लूप के अंदर आ रहा है, selection बाला, यह execute होगा, और जैसे ही execute होगा, तो आपका जो करजर था, वो next line में पहुच जाएगा, अब जैसे ही आपके outer loop का print tab, जो के selection बाला था, जैसे ही execute होगा, तो अब यह फिर से update होगा, आपका 3 होजाएगा, तो i is equal to 3, तो अब यह फिर से आपका inner loop अभी से start होगा, तो i is equal to 1, condition हर बार true होती जाएगा, जब तक 5 तक आएगा, और हर बार यह 5 asteric को print कर देगा, जैसे ही आपके 5 asteric print होगे, और update होगा, अगली बार आपका z, तो यह हो जाएगा, फिर से 6, 6 आपका छोटा नहीं होता, और ना ही बरावर होता है, यह 5 करते ही हो जाएगा false, और false होता ही, फिर से यह outer loop बाला print tab को print कर देगा, और यह फिर से cursor आपका next line में पहुच जाएगा, अब जैसे ही आपका cursor next line में पहुच गया था, अब यह फिर से i आपका update होगा, और i की value इस बार हो जाएगा, आपके i equal to 4, और अब यह फिर से condition check करेगा, 4 is less than to 5, yes, 4 is always less than to 5, अब जैसे ही condition आपके true होगी, तो यह फिर से inner loop को print करेगा, तो inner loop में आपका print tab यह फिर से 5 टाइम ही चलेगा, क्योंकि बन से ही आपका J हमिसा start होगा, तो यह 5 as to print कर देगा, और जैसे ही J की value 6 होगी, तो यह false हो जाएगा, फिर से outer print tab को print कर जो होगा, जो होगा आपका less than, तो यह आपका करदर अपकी बार, फिर से next line में पहुच गया, अब जैसे next line में आपका करदर पहुच गया, आई फिर से update होगा, आई पहले 4 था, अब होजाएगा 5, तो I is equal to 5, तो यह condition फिर से चेक करेगा, I is less than, नहीं, आई तो छोटा नह करता है कि यह asteric को print करता रहेगा, तो asteric आपका फिर से print होगा 5 times, जैसे ही J की value 6 होगी, तो यह false होजाएगा, आपका फॉल्स होने के बाद जो आपका compiler यहाँ पर पहुचेगा, जो print करेगा एक slashn को, मतलब ही करदर आपका next line में आ चुका है, जैसे ही करदर आपका next line मे होता है, तो यह condition इस बार fail हो गई है, जैसे ही condition fail होगे, तो यह inner loop का अंदर नहीं जाएगा, बलकि यह outer loop में भी नहीं जाएगा, अब यह सीधा, जैसे ही condition false होगी, loop से बाहर जगा सीधे, आपका get cs वाला function को print करेगा, तो आपका जो pattern आएगा, वो कुछ इस पर कार आएग CLR, SCR का यहाँ पर मैंने फिर से यूज किया है, ताकि मेरी स्कीन पर कोई भी पुराना काम दिखाई नदे, उसके बाद I की value यहाँ पर मैं फिर से बन देता हूँ, तो I आपका फिर से बन है, और I is less than to 5, वही condition नीचे भी है, जैसे is equal to 1, और इसके बाद मैंने जो इस पर print app में बदलाब किया हुए ही किया है, हमने यहाँ पर format specifier यूज किया है, जो हमारा entries of format specifier, जिसे हम बोलते है, percentage, उसके बाद हमने किस की value यहाँ प्रिंट कराई है, हमने यहाँ प्रिंट कराई है, आई की value, ठीक, उसके बाद मैंने फिर से वही function नीचे यूज किया, जो हम copyright अगली condition जो यहाँ पर है, जो आपका loop क começarका पहला step होता है, वह होता है initialization, जो second step होते है, अपका condition आपके true होगी true होती है आपका inner loop फिर से start हो और inner loop आपका one से start हो तो j की value अब यहाँ पर है one तो यह condition चेक करेगा j चोटा है five से हाँ j चोटा है five से जैसे ही यह check करेगा तो यह आपका execute कर देगा इस printf को जो यह print करेगा वो होगी i की value तो i की value अब ही आपके क्या है i की value आपकी one है तो यहाँ पर आपकी one print हो जाएगी इसी तरीके से जब तक की loop चलेगा जब तक यह condition false नहीं हो जैसे ही statement execute होगी तुरंत आपका j update हो जाएगा और j की value 2 हो जाएगी उसके बाद यह condition फिर से check करेगा j is less than to 5 हाँ आपका 2 हमेशा 5 से चोटा होता है उसके बाद यह true होती ही तुरंत आपका फिर से printf को print कर देगा और इस बार भी आपकी i की value 1 होती है तो ऐसे ही 5 times तक चलेगा तो i की value आपकी हमेशा print होती जाएगी तो i की value आपकी 5 बार print हो चुकी है जैसे ही j की value आपकी 6 होगी तो यह condition आपकी false होजाए क्योंकि j की value 6 है और 6 कभी भी आपको चोटा है और फिर बराबर नहीं होता है 5 को जैसे ही condition false होगी तुरंत यह नीचे पहुचे गा और outer printf जो आपका outer loop के अंदर आ रहा है उसको print कर देगा तो printf में इस बार selection है तो मतलब यह cursor आपके next line पर पहुच जाएगा जैसे यह outer वाला printf आपको execute होता है तो रहनत आपकी i value बेट हो जाएगी तो i equal to 2 हो जाएगा तो i value आपकी 2 होगी तो यहां लेग दिता हम i equal to 2 उसके बाद initialization के बाद यह चेक करेगा क्या i आपका 5 से चोटा या बरावर है तो हाँ यह चोटा या बरावर है जैसे यह पर condition true होगी तो रहनत यह inner loop को काम कराएगा तो inner loop आपका फिर से जे है और जे आपका हमें सब 1 से ही start होगा जे आपका 1 है तो फिर यह पास time ही चलेगा और इसमां हर बार print होगी i value पर i value यहां पर पहले ब बंद कर देगा और यह outer printf को print करेगा जो आपका slashn है तो cursor आपका next line पर पहुंच जाएगा जैसे ही आपका यह outer printf, slashn पर printf execute होगा तो रंत आपका i फिर से update होगा और i value इस बार 3 हो जाएगा तो यह condition check करेगा condition आपकी फिर से true है क्योंकि तीन आपका छोटा है 5 से तो जै जैसे ही जै की value आपकी फिर से 6 होगी, यह condition false होगी, false होते ही आपका outer printf print होगा और यह print करेगा selection को, तो cursor आपका next line पहुंच जाएगा और इस statement को print होते ही आपका i की value फिर से update होगी, तो i की value इस बार आपकी 4 हो जाएगी, 4 होने के बाद आपका inner loop फिर से चलेगा, तो यह 5 time चलेगा, तो i की value यह print करेगा, अंदर वाला जो आपका loop है inner loop तो यहाँ पर 4 आपकी 5 time print होगी, उसके बाद next line पर आजाएगा, next line पहुंच जाएगा, उसके बाद i की value आपकी update होगी, i की value इस बार 5 हो जाएगी, तो 5 इस बार यह print कर देगा, जैसे ही यह 5 print करेगा, त परंत आपका i update होगी, 6 और 6 आपका ना तो छोटा होता है, ना ही बरावर होता है, 5 को जैसे condition false होगी, यह काम करना बंद कर देगा, और यह आपका pattern यहाँ पर निकल कर आजाएगा, ऐसे ही आपको अगर यह वाला pattern print कराना हो, तो आप %D के साथ inner loop के अंदर Z की value को print इस पर मैंने i की कराएथी, आप Z की कराएगे, तो यह इस तरीके का pattern आपके सामने आएगा, और यह इसी तरीके से execute होगा, जिस तरीके से मैंने आपको बताया है, दोस्तो आसा करता हूँ, आपको वीडियो समझ में आई होगी, अगर आपको वीडियो पसंद आई होगी, इस चैनल को सब्सक्राइब कर जीज़े, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी ही वीडियो लाता रहूँगा, तो दोस्तो वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, अपने दोस्तों को धस्यर करें, और सब्सक्राइब करें मेरे इस चैनल को, दोस्तो वीडियो देखने के लिए धन आपने बाद